Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम teaching aptitude का जो है एक Video डिस्कस करेंगे, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ टीचिंग क्या होती है, टीचिंग के नेचर्स क्या-क्या होते हैं, टीचिंग के मोटिव क्या-क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या होते हैं और टीचिंग के टाइप्स कौन-कौन से होते हैं। ठीक है, इस Video को देखने के बाद आप teaching aptitude का एक भी क्वेश्चन जो है गलत नहीं करेंगे। जितने भी फैक्ट्स exam में पूछे जाते हैं उससे रिलेटेड मैंने सारे के सारे इसमें कवर किए हैं। तो Video पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, क्योंकि ये जो सीरीज़ है ये आपके लाइक पे ही डिपेंड करेगी। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करते हैं, यानी हमें ये पता चले कि आप इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं इस तरह की Video में, तब हम जो है इस सीरीज़ को आगे जारी रखेंगे, वरना फिर हम जो MCQ वाली हमारी सीरीज़ है वही जारी रखेंगे। तो कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा ये Video. तो चलिए शुरू करते हैं teaching aptitude. काफ़ी Important जो है टॉपिक है, ये चैप्टर है पूरा का पूरा। ugc net के exam में जो है यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जो वो लगभग पाँच क्वेश्चन होते ही होते हैं। ठीक है, और अगर आप तैयारी कर रहे हैं B.Ed वगैरह की तो वहाँ भी जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वहाँ के लिए भी आपके लिए Video काफ़ी Important है। तो Video को एंड तक जरूर देखें। तो teaching aptitude, जिसे हम हिंदी में कहते हैं शिक्षण अभिक्षमता। तो सबसे पहले यह है कि टीचिंग होता क्या है। ठीक है, तो टीचिंग जिसे हिंदी में हम शिक्षण कहते हैं, ठीक है, शिक्षण कहते हैं यहाँ पे। अच्छा, यहाँ पे देखें शिक्षक लिख गया, शिक्षण है ये, ठीक है, शिक्षण। तो शिक्षण का मतलब क्या होता है, तो याद रखें शिक्षण शब्द की उत्पत्ति जो है, व्युत्पत्ति वो शिक्ष धातु से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है सीख देना या सिखाना। ठीक है, सीख देना या सिखाना। अब ये भी कहा, अब क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिया जाता है कि जो शिक्षण है वो किस प्रकार की प्रक्रिया है, तो ये एक प्रकार की सामाजिक प्रक्रिया है। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है कि शिक्षण जो है वो एक प्रकार की सामाजिक प्रक्रिया होती है जिसके तीन चर होते हैं। कौन-कौन से? पहला है शिक्षक, दूसरा है छात्र और तीसरा है पाठ्यक्रम। ठीक है, अगर कोई भी एक इसमें से ना हो तो शिक्षण प्रक्रिया जो है पूरी नहीं की जा सकती है। तो हम बोल सकते हैं कि जो शिक्षण प्रक्रिया होती है वो त्रिमुहे आकार की है या त्रिभुज आकार की होती है, जिसमें एक तरफ शिक्षक होता है, दूसरी तरफ छात्र होता है और तीसरी तरफ पाठ्यक्रम होता है। ठीक है, और शिक्षक जो होता है वो पाठ्यक्रम के द्वारा जो है छात्रों को शिक्षा प्रदान करता है। ठीक है, इतना पॉइंट आपको याद रखना है। मैंने यहाँ पर कुछ जो है शिक्षण के ऊपर जो जो विचार दिए गए हैं लोगों के, वो भी मैंने लिख लिए हैं क्योंकि exam में पूछे गए थे ये। जैसे कि मॉरिसन क्या कहते हैं शिक्षण के बारे में, हालांकि इस पे बहुत सारी परिभाषाएं जो हैं दी गई हैं, उन सभी को याद करना जो है काफ़ी कठिन होगा।
तो इसलिए जो है आपको कुछ मेन मेन याद रखनी है। जैसे कि मॉरिसन क्या कहते हैं कि शिक्षण जो है वो एक ऐसी अनुशासित सामाजिक प्रक्रिया है जिसमें शिक्षक अपने से कम अनुभवी लोगों के व्यवहार को प्रभावित करता है और उन्हें समाज उपयोगी बनाने में सहायता करता है। ठीक है, ये तो मॉरिसन ने कहा था। अब बी ओ स्मिथ ने क्या कहा है? बी ओ बी ओ स्मिथ का जो है exam में पूछा भी गया था ugc net 2021 में। ठीक है, आ, क्या कहा है इन्होंने? इन्होंने कहा है कि अधिगम को अभिप्रेरित करने वाली जो प्रक्रिया है वही शिक्षण होती है। ठीक है, अधिगम को अभि अधिगम का मतलब यहाँ लर्निंग है। ठीक है, अधिगम को अभिप्रेरित करने वाली जो क्रिया है वो शिक्षण है। ugc net 2021 में पूछा गया था ये क्वेश्चन। अब एन एल पेज, हालांकि ये पूछा नहीं गया है लेकिन यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनेगा एल एन पेज के ऊपर। ठीक है, एल एन पेज क्या कहते हैं कि शिक्षण जो है वो कला व विज्ञान दोनों है। कला क्यों है तो बताते हैं क्योंकि शिक्षण जो है वो अनुभवों पर आधारित होता है, इसलिए ये कला है। और विज्ञान क्यों कहते हैं? ये विज्ञान इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें जो है क्रमबद्धता पाई जाती है। ठीक है, क्रमबद्धता पाई जाती है, इस कारण इन्होंने इसे विज्ञान भी कहा है। तो किसने कहा है शिक्षण कला और विज्ञान दोनों है? तो एल एन पेज ने कहा है। अब बात करते हैं नेचर ऑफ टीचिंग यानी शिक्षण की प्रकृति के बारे में। ठीक है, अब यहाँ ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, काफी Important है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ से। ठीक है, यह एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है। शिक्षण जो है वो एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें कौन-कौन शामिल होता है, शिक्षक शामिल होता है, छात्र शामिल होता है और पाठ्यक्रम शामिल होता है। तो इस कारण इसे जो है ट्राइपोलर प्रोसेस भी कहते हैं। दूसरा, यह एक अंत प्रक्रिया भी है। अंत प्रक्रिया का मतलब ये हो गया, ये एक इंटरैक्टिव प्रोसेस होता है जिसमें टीचर और स्टूडेंट जो है वो आपस में इंटरैक्टिव यानी कि बातचीत करके जो है समस्याओं का समाधान करते हैं या फिर कुछ नया सीखते हैं। नेक्स्ट है शिक्षण सउद्देशित प्रक्रिया भी है, यानी कि इंटेंशनल प्रोसेस जो है वो भी है। जैसे कि आप कोई भी विषय सीखते हैं या कुछ भी आप सीखते हैं तो उसका कोई ना कोई मोटिव जो है जरूर होता है। ठीक है, ये मोटिव सिर्फ स्टूडेंट का ही नहीं टीचर का भी होता है कि टीचर जो है वो स्टूडेंट को ये टॉपिक क्यों पढ़ा रहा है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं शिक्षण जो है एक सउद्देश्य प्रक्रिया भी है। अब यह एक निर्देशा निर्देशात्मक या कहें कि निर्देशन की प्रक्रिया भी होती है। किस तरीके से? क्योंकि ये जो है बड़े-बड़े शिक्षण संस्थानों के द्वारा निर्देशित होती है। ठीक है, अब इसमें six E plus S method का एस जो आ, कह सकते हैं जो तत्व दिए गए हैं इसके, वो आपको याद रखने हैं। यहाँ पर सिक्स ई का मतलब है ये सारे के सारे ई से वर्ड शुरू होते हैं और एस का मतलब स्टैंडर्ड यानी कि मानक यहाँ पे लिखा गया है।
संलग्नता, अन्वेषण, व्याख्या, विस्तृत, मूल्यांकन, विस्तार और मानक। ठीक है, एक लाइन से आपको याद रखने हैं, इसे सिक्स ई कहते हैं। नेक्स्ट है यह यह विकासात्मक प्रक्रिया भी है। ठीक है, इसमें हम जो है विकास को पढ़ते हैं। ठीक है, छात्रों का किस प्रकार से विकास करना है, कैसे करना है, ये सब जो है हम इसमें अध्ययन करते हैं छात्रों के विकास के लिए। नेक्स्ट है उपचारात्मक प्रक्रिया। उपचारात्मक प्रक्रिया का मतलब यहाँ पर यह हो गया कि जो छात्र होते हैं जब उन्हें पढ़ने के दौरान किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो उसका जो उपचार उपचार है या उसका जो निदान है वो टीचर के द्वारा किया जाता है। तो इस कारण हम इसे कह सकते हैं कि यह एक उपचारात्मक प्रक्रिया भी है। नेक्स्ट है शिक्षण औपचारिक के साथ साथ अनौपचारिक प्रक्रिया भी है। ठीक है, यानी कि जरूरी नहीं है कि जो शिक्षण होता है वो सिर्फ और सिर्फ फॉर्मली होता है या कहीं की औपचारिक ही होता है, क्योंकि शिक्षण जो है सिर्फ शिक्षा संस्थानों में ही नहीं, ठीक है, बाहर भी जो है बच्चा बहुत कुछ सीखता है। तो जो बाहर वो सीखता है उसे अनौपचारिक शिक्षण शिक्षा कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि शिक्षण जो है फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों ही है। ठीक है, अब हम बात करते हैं टीचिंग के ऑब्जेक्टिव के बारे में। ओके, तो ये है टीचिंग के ऑब्जेक्टिव्स। जैसे पहला मैंने लिखा है कि टीचिंग जो है या शिक्षण जो है वो जो छात्र होते हैं उनके सामाजिक व मानवीय मूल्यों का विकास करता है। ठीक है, पहला इसका जो उद्देश्य है वो ये है। और दूसरा है शारीरिक व मानसिक नैतिक विकास करना। ठीक है, छात्रों में शारीरिक, मानसिक व नैतिक विकास करना भी शिक्षण का उद्देश्य है। नेक्स्ट है जीवन को उपार्जन। ठीक है, यानी जीवन चलाने के लिए भी जो है शिक्षा दी जाती है। देखा होगा आपने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स होते हैं, कई लोग घर में भी पढ़ाते हैं, ठीक है, ट्यूशन वगैरह देते हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो शिक्षा है वो जीवन चलाने के लिए भी दी जाती है। नेक्स्ट है ज्ञान की समृद्धि। ठीक है, अधिकतर लोग जो हैं वो शिक्षा इसलिए ग्रहण करते हैं ताकि उनके ज्ञान की जो है वृद्धि हो सके, तो ये भी कहीं ना कहीं उद्देश्य होता है उनका। नेक्स्ट है छात्रों के की जो बौद्धिक व चारित्रिक निर्माण होता है वो करने के लिए भी जो है शिक्षा दी जाती है। और नेक्स्ट है छात्र के अंदर आपसी सहयोग की भावना का विकास हो, इसलिए भी जो है शिक्षा उसे दी जाती है। तो हम कह सकते हैं टीचिंग के ये ये ऑब्जेक्टिव्स होते हैं या उद्देश्य होते हैं। ठीक है, याद कर लेना आपको, क्योंकि ऑप्शन में बहुत ही कंफ्यूज करता है यहाँ से वो। अब सबसे Important जो है वो है शिक्षण के प्रकार। ठीक है, शिक्षण के प्रकार, यहाँ से हमेशा एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो जो शिक्षण के प्रकार हैं वो कई आधार पर जो है इनको अलग अलग किया गया है। जैसे कि शासन के आधार पर शिक्षण, यानी कि on the basis of governance, अधिगम के आधार पर शिक्षण, और शैक्षणिक शैक्षणिक प्रबंधन के आधार पर, ठीक है, उद्देश्य के आधार पर, क्रियाओं के आधार पर और शिक्षण स्वरूप के आधार पर जो है शिक्षण को अलग अलग वर्गों में बांटा गया है। ठीक है, तो सबसे पहले चालू करते हैं शासन के आधार पर जो है वर्गीकृत किया गया है शिक्षण को, वो देखते हैं। देखिए, शासन के आधार पर जो है शिक्षण को तीन वर्गों में बांटा गया है, निरंकुश शिक्षण और लोकतांत्रिक शिक्षण और हस्तक्षेप रहित शिक्षण। निरंकुश शिक्षण ये होता है, ये ऐसा टीचिंग प्रोसेस होता है जो राजा के नियंत्रण में रहता है। राजा के नियंत्रण में रहता है का मतलब ये है, इस प्रकार के शिक्षण में राजा तय करता है कि छात्रों को कैसा पढ़ना है, कैसा नहीं पढ़ना है, क्या पढ़ाना है और क्यों पढ़ाना है। जबकि लोकतांत्रिक शिक्षण जो होता है, इसमें जो है पूर्ण रूप से जो है स्वतंत्रता होती है, जनता की इच्छा के अनुसार जो है छात्रों को या कहें कि लोगों को पढ़ाया जाता है, ठीक है, लोकतांत्रिक शिक्षण में। और हस्तक्षेप रहित शिक्षण में क्या होता है कि किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप नहीं किया जाता है, जो छात्र का मन करता है वो वो पढ़ता है। भारत में कौन सी प्रक्रिया है, तो हस्तक्षेप रहित शिक्षण है यहाँ पर, ठीक है। देखा होगा टेंथ के बाद जो है वो अपनी चॉइस से लोग अपने सब्जेक्ट से चुनते हैं, आर्ट्स हो, कॉमर्स हो या साइंस हो, ठीक है। तो याद रखें आप, हस्तक्षेप रहित शिक्षण यानी वह शिक्षण जिसमें किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। अधिगम के स्तर पर जो है शिक्षण को तीन वर्गों में बांटा गया है, ठीक है, on the basis of learning level, स्मृति स्तर, अवबोध स्तर और चिंतन स्तर। स्मृति स्तर का जो विचार है वो किसने दिया है, तो याद रखना है आपको किसने दिया है, ओके, तो स्मृति स्तर का जो विचार है वो दिया है हर्बर्ट के द्वारा, ठीक है। और अवबोध का जो सिद्धांत है वो किसके द्वारा दिया गया है, तो याद रखना है मॉरिसन के द्वारा। और चिंतन स्तर का जो सिद्धांत है वो दिया गया है हंट के द्वारा। तो स्मृति स्तर में क्या होता है, इस टाइप के टीचिंग में होता यह है कि छात्रों को किसी भी विषय को सिर्फ रटाने पे ध्यान दिया जाता है, ठीक है, रटाने पे ध्यान दिया जाता है। और अवबोध स्तर में क्या होता है, इसमें किसी भी विषय को जो है छात्रों को समझाने पे बल दिया जाता है। और चिंतन स्तर में क्या होता है, इसमें सिर्फ और सिर्फ उससे चिंतन करवाने पे बल दिया जाता है, यानी किसी समस्या के समाधान आदि के लिए जो है दे दिया जाता है इस प्रकार के शिक्षण में कि छात्र जो है इस समस्या का समाधान ढूंढे, ठीक है। तो तीनों याद रखना, ये रटने वाला है, ये समझने वाला है और ये समस्या का समाधान खोजने वाला है। किस किसने दिया था, तो इसे हर्बर्ट ने दिया है, इसे मॉरिसन ने दिया और इसे हंट ने दिया है। शैक्षिक शैक्षणिक प्रबंधन के आधार पर भी जो है तीन वर्गों में शिक्षा को बांटा गया है, औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक। औपचारिक क्या होती है, वो जो शिक्षा संस्थान में छात्र जो है शिक्षा ग्रहण करता है उसे औपचारिक शिक्षण कहते हैं, ठीक है। औपचारिक शिक्षण जिसमें टीचर जो होता है वो छात्रों को पढ़ाता है, ये किसी शिक्षण संस्थान से जुड़ा हुआ है। जबकि अनौपचारिक जो शिक्षण होता है वो किसी शिक्षण संस्थान से जुड़ा हुआ नहीं होता है, ठीक है। जैसे कि एडल्ट एजुकेशन हो गया, प्रौढ़ शिक्षा जो होती है वो किसी भी शिक्षण संस्थान में लगभग नहीं दी जाती है। तो ये इस प्रकार का जो शिक्षण होता है, कहें कि शिक्षा जो होती है वो छात्र बाहर ही सीखता है, तो ये इस प्रकार की शिक्षा जो है अनौपचारिक शिक्षा कहलाती है। और निरौपचारिक शिक्षा वो होती है जो औपचारिक और अनौपचारिक का मिश्रित रूप होती है, ठीक है। आपने देखा हो कई लोग ओपन से जो है पढ़ाई करते हैं, ठीक है, ओपन से जो पढ़ाई करते हैं या कहें दूरस्थ शिक्षा जिसे हम कहते हैं, इस प्रकार की शिक्षा जो है वो निरौपचारिक कहलाती है। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें कुछ प्रतिबंध भी होते हैं और कुछ स्वतंत्रताएं भी होती हैं। औपचारिक में प्रतिबंध होते हैं और अनौपचारिक जो शिक्षा है इसमें ये पूरी तरह से स्वतंत्र होती है। ठीक है, अच्छा, उद्देश्य के आधार पर भी शिक्षण को पढ़ लेते हैं। उद्देश्य के आधार पर जो है एक है ज्ञानात्मक, एक है भावनात्मक और एक है मनोगत्यात्मक शिक्षण। ठीक है, तो ज्ञानात्मक शिक्षण का उद्देश्य जो होता है वो होता है ज्ञान को अर्जित करना। ठीक है, इसके छह चरण होते हैं, अगर आपको पता है तो कमेंट करके जरूर बताएं। ठीक है, ज्ञानात्मक शिक्षण के छह चरण होते हैं। और नेक्स्ट है भावनात्मक शिक्षण। भावनात्मक शिक्षण में क्या होता है, किसी छात्र के जो है चरित्र निर्माण पे जो है खासतौर से बल दिया जाता है। इसके भी जो है छह चरण होते हैं। और मनोगत्यात्मक शिक्षण जो है इसमें क्या होता है, इसमें छात्र के मानसिक व शारीरिक दोनों विकासों पर बल दिया जाता है। ठीक है, इस प्रकार के शिक्षण में। और क्रिया के आधार पर शिक्षण को जो है तीन वर्गों में बांटा गया है, प्रस्तुतिकरण, प्रदर्शन और उपचारात्मक। प्रस्तुतिकरण में क्या होता है कि अध्यापक जो है किसी चीज को दिखाता है, ठीक है, और तब जो है प्रस्तुतिकरण का मतलब ये हो गया कि जो टीचर है वो खड़ा होकर किसी भी विषय को अच्छे से समझाएगा। ठीक है, प्रदर्शनी का मतलब ये है कि टीचर कोई उपकरण लेके आएगा या कोई चीज लेके आएगा जिसको दिखा करके उसको समझाएगा। ठीक है, वो प्रदर्शनी वाला कहलाएगा। और उपचारात्मक का मतलब ये हो गया छात्र कुछ पढ़ रहे हैं, उनको कुछ समस्या आई और फिर टीचर जो है उनको कुछ समझाए तो उसे कहते हैं उपचारात्मक शिक्षण। ठीक है, प्रस्तुतिकरण यानी खड़े होकर एक जगह से पढ़ाना, प्रदर्शन कोई चीज़ दिखा के उन्हें समझाना, उपचारात्मक कुछ प्रॉब्लम आ रही है पढ़ने में तो उसका समाधान करना। ठीक है, और शिक्षण स्वरूप के आधार पर जो है तीन वर्गों में बांटा गया है, वर्णनात्मक, निदानात्मक और उपचारात्मक। ठीक है, वर्णनात्मक क्या होता है, वर्णनात्मक में होता यह है कि एक टीचर जो होता है वो किसी भी टॉपिक को सिर्फ पढ़ाते हुए चला जाता है। निदानात्मक का मतलब ये हो गया कि अगर कोई प्रॉब्लम वगैरह आ रही है तो उसका समाधान करना। और उपचारात्मक का मतलब ये हो गया कि अगर छात्र जो है उसको नहीं पढ़ पा रहा है, नहीं समझ पा रहा है तो उसको बताना। ठीक है, तो ये थे टीचिंग के टाइप्स। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, आपके लाइक पे जो है ये वीडियो टिका होगा। ठीक है, अगर ऐसी वीडियोस आपको चाहिए तो। So thanks for watching this video.